मारने मूख मंत्री जारखन सरकार आप इतना कड़ा कानुन पास करके आप लोगों को जो ठग रहे हैं ये क्या सवाल बना रखे हैं जारखन सरकार मजदूर और किसान इतना निम्न कोटी का हो गया जारखन के जिर के पास बैंक में कभी जिन्दगी बैंक देखने का नहीं जा सका उनको आप बैंक का ओनलाइन मांगते हैं आप उतना बना के रखें है ज्यारखन के न उनको पूम को न शिच्छा दे पाएं न को सही दिसा वो उनको भरकूर खाना ब्यास्थार कर पाएं किसी का पैयर्द्हों करके किसी का चुलाव में यह ऊग मैं और वू उसको बैंक की बात करते बैक में जिन्दगी में देखा रहता तो आपका ये इस्तिरा से हाल ब्यधाली पूरे देश-परदेश में क्यों रहता आपका जारकन के लोग आप जो जारकनियों को चुतिया बना रहे हो ये चुतिया बनाने छोड़ दीजिए बहुत परसान कर रहे हो जंता को जारकन में क्यों जंता क्यों नहीं आप काम देपाते हो जारकन में काम नहीं दिया तो बोचरा जहां जहां पर जहां उपना बैक में ख़ता खुला है वहां पर अपना ओनलाइन का साब चालू है वहां के क्यों नहीं बैक में पैसा देते हो जहां वो जनता फंसा है उसको खागते में पैसा उसको देती है जहां मांगता है तहां लेकिन आप यह परसान डाल के तो वह साल में घर जाता है बाद में वह आता है तो अपना प्रसान है जनता अब इतना हववा खड़ा कर रखे हो कि विचारा को वो एक हजार जी दो हजार देवों करोगे उसमें भी हववा दिरात भर रात पर ओनलाइन का खोजने में लगा हुआ है इस तरह हववा खड़ा करके आप लोगों को परसान मत कीजे देना है तो सही दिसासे देए नहीं द हववा करना बंद कीजे सरकार धार्खन सरकार आपका जो खेला है देखते करके हम लोगों को मजाक लग रहा है कि एक जोगी सरकार जो पूरे हिंदुस्तान में नमबर वन जोगी सरकार जो है अपना जनता को पहले उठा के लिए भाग गया दूसरे में काता है दूसमन रह करने से इस तरह से नहीं चलेगा अभी संकट में रच्छा करने की बात करो इस तरह से परसानी करने का कोशी मत किए आप जो हम लोगों को दिल में एतम गुश्चा चल रहा है आपका कानून और नियम पर यतना कानून करके जान बचानी की कोशित कीजिए पहले उससे बात जितना लीजेगा लेकिन अभी माप कीजिए जनता को देना है दीजिए नवी देना देख पैसा मत दीजिए किसी को नहीं चाहिए पैसा भूख दीजिए खाली मिटा दीजिए जनता को जै भारत जै धारखंड